मध्य प्रदेश में एक परीक्षा का मुद्दा खत्म होता नहीं कि दूसरी परीक्षा का मुद्दा सामने आ जाता है। पीएससी की मेंस परीक्षा का मुद्दा एक तरफ चल ही रहा है तो अब दूसरी तरफ पटवारी भर्ती परीक्षा एक बार फिर चर्चा में आ गई है। पटवारी भर्ती परीक्षा पर धांधली के आरोप लगे थे, जिसके बाद तत्कालीन मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाईकोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस राजेंद्र वर्मा कमेटी को इस मामले की जांच सौंप दी थी, जिसकी रिपोर्ट 30 जनवरी को सरकार को सौंप दी गई है। मात्र 74 पेज की इस रिपोर्ट में पटवारी भर्ती परीक्षा को क्लीन चिट दे दी गई है, यानी जांच कमेटी का यह मानना है कि परीक्षा में कोई धांधली नहीं हुई है। अब इस जांच रिपोर्ट पर मध्य प्रदेश सामान्य प्रशासन विभाग यानी जीएडी लगभग 15 दिनों से विचार ही कर रहा है। सामान्य प्रशासन विभाग के प्रमुख सचिव मनीष रस्तोगी ने theSootr को बताया है कि पटवारी जांच रिपोर्ट का मामला अभी विचार में है, यानी जब तक सामान्य प्रशासन विभाग इस मामले पर कर्मचारी चयन मंडल को हरी झंडी नहीं देगा, पटवारी भर्ती पर स्थिति साफ नहीं होगी। अब जब तक स्थिति साफ नहीं हो जाती, 8000 से ज्यादा पटवारी भर्ती में चयनित उम्मीदवार और लगभग 10 लाख परीक्षा देने वाले उम्मीदवार सिर्फ इंतजार ही कर सकते हैं। सामान्य प्रशासन विभाग के सामने हमें जो चुनौती दिखाई देती है वो ये कि ग्वालियर के जिस एनआरआई परीक्षा सेंटर से सारा विवाद खड़ा हुआ, उस पर विभाग क्या फैसला करता है, और विभाग ये भी देखेगा कि जांच रिपोर्ट को वो मान्य करे या नहीं। और एक प्रमुख मुद्दा ये भी है कि अगर रिजल्ट जारी किया जाता है तो क्या पूरा का पूरा 100% रिजल्ट जारी किया जाएगा या फिर ओबीसी आरक्षण के मुद्दे के चलते महज 87% ही रिजल्ट जारी किया जाएगा। अब आपको जांच रिपोर्ट में जो बातें लिखी हैं उन बातों के बारे में कुछ बता दें कि आखिर किस आधार पर जांच कमेटी ने परीक्षा में किसी भी तरह की धांधली से साफ इंकार कर दिया। कमेटी का कहना है कि जो भी टॉपर्स हैं उन्होंने अलग-अलग समय पर फॉर्म भरे, जो डॉक्यूमेंट उनकी तरफ से भरे गए थे वो भी अलग-अलग समय पर भरे गए। ऐसे में एक सेंटर से 114 उम्मीदवारों का सिलेक्ट होना शक करने का आधार नहीं है, क्योंकि उम्मीदवार लाखों में थे और कई सेंटर से 200-200 उम्मीदवार भी सिलेक्ट हुए हैं और एक सेंटर से ज्यादा टॉपर होना भी शक पैदा नहीं करता। और जो दिव्यांग हैं उनके दस्तावेज सही हैं या नहीं, ये नियुक्ति के समय जब जांच होगी तब पता चलेगा कि उनके डॉक्यूमेंट सही हैं या नहीं। ऐसा हम नहीं कह रहे, बल्कि जांच कमेटी का कहना है। अब इस पूरे मामले पर छात्रों का क्या रुख रहता है ये तो जब रिजल्ट जारी किया जाएगा तब मालूम पड़ेगा, लेकिन तब तक छात्र क्या करते हैं, उम्मीदवार क्या करते हैं, ये सब देखना होगा। बहरहाल आप बने रहिए द सूत्र के साथ, साथ ही हमारी वेबसाइट thesootr डॉट कॉम पर विजिट करते रहिए। धन्यवाद।